उना में मैसेज फेसने के नाम पर हुई करोडों की ठगी मामले में पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है इस बहुत चर्चित है मामले में पुलिस ने तीन मुख्य अरोपियों को नुईडर से गिरफतार किया है ये तीनों अरोपी हर्याना के रहने वाले हैं यही नहीं इन में से एक अरोपी आईटी एक्सपर्ट है अरोपी एक विशेश मॉवाइल एप्लिकेशन बना कर ठगी के लिए प्रयोग किया करते थे एक अनुमान के मुताविक इस मामले में करीबन 40-50 क्रोड रुपे की ठगी हुई है और इन में से 70,000 आईडी और करीबन 250 फ्रेंचेस थी जिसके तहद हजारों लोगों के इस मामले में शिकार होने का अनुमान है यही कारण था कि मामले की गंबीरता को देखते हुई अरोपियों की धर पकड के लिए पुलिस ने अलग-अलग टीमों को दिल्ली और हर्याना रवाना किया था यहां तक की एरपोर्ट और पासपोर्ट अथारिटी के जरिये भी इन पर कड़ी नज़र रखी जा रही थी मामले की जांच के लिए इन्वेस्टिगेशन टीम गठीत की गई थी लेकिन बाबजूद इसके लंबे समय तक पुलिस को कामयाबी नहीं मिली आखिरकार पांच महिने बाद पुलिस टीम को नुईडर से तीन मुख्य आरोपियों को गिरिफतार करने में कामयाबी मिली जबकि पुलिस अभी और गिरिफतार किये जाने का दावा कर रही है वरहाल पुलिस ने आरोपियों को बैंक अकाउंट भी सील कर दिये हैं पुलिस के मताबिक ये आरोपियों विहस सातिर हैं और पंजाब के मानसा में भी इसी परकार के क्रोडों की ठगी के मामले को अंजाम दे चुके हैं आरोपियों अपने कतीतर सुख का रवया जिता कर पुलिस को गुमरा करने का प्रयास किया करते थे आपको बता दें कि इस fraud MMS फरम का सबसे पहले मीडिया ने परदाफाश किया था जिसके बाद रात और रात ये फरम उन्ना से रफुचकर हो गई थी पुलिस ने इस मामले को उजागर करने के लिए मीडिया की भूमी का क्यों भी सराहना की है पुलिस को सबलता हात अलगी है तो हमने इस में जो गैंग ता जो अप्रेट कर रहा था इनका जो डिरेक्टर है विजे उसको हमने अरेस्ट कर लिया है नमबर दू, दूसरा जो अक्यूज है अजे जो इनका आईटी एक्सपर्ट है, कम्प्यूटर एक्सपर्ट है जो अजे ही सारी एप्लिकेशन को डिजाइन करता था उसको भी हमने गिराफ़तार किया है और तीसरा सचिन नमका लिखती है जो इनका इनकी कमपनी में काम करता था तो इनको अमने गिराफ़तार किया है तो सर जो मुख्य सरगना है इनका परवीन ओफ मोहिद वो अभी तक पुलिस की कौन से दूरे है जो इनका मुख्य सरगना है, मुख्य सरगना इनका विजे भी है वीजे मुख्या सरगने जिसको हमने गरफतार गिया है मुख्या जो इनका टेकनिकल एक्सपर्ट है जिसके एप्लिकेशन के बिसिस पर ही ये लोग SMS भीजते थे और इनको SMS भीजने के इनको 5000 रुपे परती महा मिलते थे तो वो जो एप्लिकेशन डिजाइन करता है जो इनका कोर आदमी है इनके टीम का जो कोर आदमी है टेकनिकल आदमी है वो अजे है उसको भी हमने गरफता किया है